तो जी यहाँ कूलम स्लोव समझाया गया, जहां हमने जब दो चीजों को आपस में रब किया, तो उनके बीच में पैदा हुआ फ्रिक्शन फोर्स ने अबजेक्ट के अंदर के अटम्स से इलेक्टरॉन पाहर कर दिया, और जिस कारण वो बन गए नेगेटिबली आयोनाइज और जब ये काम दोनों अबजेक्ट के साथ हुई, तो दोनों अबजेक्ट के अटम्स ने इलेक्टरॉन लूस किया, और वो बन गए नेगेटिबली आयोनाइज अटम्स, और जब दोनों अबजेक्ट सेम चार्जस के हैं, तो वो रिपल्सन सो कर रहे हैं